हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मीनू और एक बार फिर आपके इस प्यारे YouTube channel help with mushahid में, स्टडी विद मुशाहिद में मैं आपके सामने हूँ, ठीक है। और मैं एक बार फिर आपको india के मैप जो है वो पढ़ाऊँगी। हालांकि मैंने पिछली वीडियो में कुछ स्टार्ट किया था लेकिन उसका कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं मिला है मुझे, तो प्लीज़ आप लोग इसको देखिए और बताइए कि इसमें क्या कमी है, मुझे क्या सुधार करना चाहिए, तभी मैं इसको इम्प्रूव कर पाऊँगी। और ये जो मैं पढ़ा रही हूँ, geography मैंने स्टार्ट की है, तो इसमें ये geography जो है वो आपकी लगभग सभी वनडे एग्ज़ाम में जो है वो इम्पोर्टेंट पोर्शन है। चाहे आपका सी टेट हो, टेट हो, सुपर टेट हो, कोई भी state का टेट हो, या फिर आपका, अ, बैंकिंग का हो, एसएससी है, आरआरबी है, एनटीपीसी है, किसी भी उसका जो वनडे एग्ज़ाम रहता है उन सब में इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मैं जो हो इसी पॉइंट ऑफ व्यू से ये स्टार्ट कर रही हूँ, जिससे जो है आपकी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन अपनी कंट्री के बारे में अच्छी हो पाए और आप किसी भी एग्ज़ाम को इजीली क्लियर कर पाएँ। ओके, और अब वैसे भी टेट का एग्ज़ाम होने वाला है, सी टेट का एग्ज़ाम होने वाला है और साथ ही फिर सुपर टेट भी होगा, तो उसमें ये बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है, ठीक है। तो मैं अब एक बार फिर से अपने जो है वो मैपिंग स्टार्ट करती हूँ। प्लीज़ सबसे पहले हम जो है वो देखते हैं कि हमारे जो state हैं वो कहाँ कहाँ हैं, क्योंकि एक बार लोकेशन अगर उनकी हम देख लेंगे तो हमें जो है वो ज़्यादा आसानी रहती है, ठीक है। कि मान लीजिए हम एक बार को हम चीज़ भूल भी गए हैं, लेकिन अगर हमें लोकेशन याद है कि हाँ ये ईस्ट में है या वेस्ट में है, तो क्वेश्चन हम इस चीज़ से भी ठीक कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं कि कौन से state का बॉर्डर जो है वो इस state से टच कर रहा है या नहीं कर रहा है। इस तरीके से ऑप्शन दे दिए जाते हैं कि दिल्ली है, ठीक है, दिल्ली इनमें से किन प्रदेशों से बॉर्डर टच करता है या नहीं करता है, नीचे चार ऑप्शन दिए होंगे उसमें। तो जब तक आपको ये लोकेशन ही नहीं पता होगी तो आप उसे कैसे बताएंगे। इसमें रट्टाफिकेशन काम नहीं करता है, इसमें सिर्फ आप जो है वो विजुलाइजेशन कर, काम करता है। आप देख लीजिए एक बार अगर चीज़ों को, तो ये चीज़ें माइंड में फिक्स हो जाती हैं। और india का मैप तो लगभग सभी के माइंड में फिक्स है, बस जो इसके स्टेट्स हैं हमें बस मेनली ये देखना है कि कहाँ कौन सा state है, कौन सा बॉर्डर टच कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। मैं बस यही बताने की कोशिश करूँगी। और इसमें तो इस वीडियो में तो फ़िलहाल मैं सारे state, उनकी कैपिटल और यूटीज़ यानी कि केंद्र शासित प्रदेश, यूनियन टेरिटरीज़ और उनकी कैपिटल आपको बताऊंगी।
नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इंडिया के जो भी स्टेट हैं, प्रदेश हैं और जो भी वो इंटरनेशनल बॉर्डर टच कर रहे हैं, किस किस कंट्रीज़ से कर रहे हैं, कौन कौन से प्रदेश हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको नेशनल पार्क हैं, रिवर्स हैं, माउंटेन हैं, वाटरफॉल हैं, ये सारी चीज़ें भी मैं आपको क्लियर करती चलूँगी, क्योंकि ये एक एक नंबर के क्वेश्चन भले ही होते हैं, लेकिन अगर ये सही हो जाते हैं तो हमारा एग्ज़ाम क्लियर होने में काफ़ी हेल्प मिलती है। ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं। ओके, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल पर। तो अब हम शुरू करते हैं। ठीक है, तो हमारा सबसे पहले जो स्टेट है वो है लद्दाख, जिसकी राजधानी है लेह। ठीक है, यह है हमारा जम्मू कश्मीर, जिसकी राजधानी है श्रीनगर। फिर है हमारा हिमाचल प्रदेश, जिसकी राजधानी है शिमला। ठीक, उसके बाद पंजाब और हरियाणा। पंजाब और हरियाणा की राजधानी जो है वो कॉमन है चंडीगढ़। हालांकि चंडीगढ़ जो है वो एक ut यानी कि यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश भी है। उसके बाद हम आते हैं राजस्थान पे। राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर। फिर गुजरात, गुजरात की गांधीनगर। गुजरात जो है वो हमारे देश का सबसे पश्चिमी राज्य है। ठीक है, हमारे देश का, भारत का सबसे पश्चिमी राज्य कौन सा है? गुजरात। इसकी राजधानी क्या है? गांधीनगर। यहाँ गुजरात के नीचे यहाँ पे जो है वो दमन दीव, दादर व नागर हवेली है। ठीक है, यह है दमन दीव और दादर व नागर हवेली। इसकी राजधानी है दमन। ये हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक, उसके बाद हम आते हैं महाराष्ट्र पे। ठीक, महाराष्ट्र, इसकी राजधानी है मुंबई, जिसे हमारे देश की आर्थिक राजधानी भी कहा जाता है। किसे कहा जाता है? मुंबई को। फिर हम आते हैं गोवा, इसकी राजधानी है पणजी। ठीक है, गोवा भी हमारे जो है वो बहुत ही सुंदर सुंदर बीच यहाँ पर जो हैं वो हैं, कभी घूमने जाइए तो ज़रूर देखिएगा। और उसके बाद कर्नाटक, कर्नाटक की राजधानी हमारे बेंगलुरु। उसके बाद है हमारा केरल, और केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। ये हमने क्या किया, जो हमने ऊपर से लेके एक साइड के पूरे स्टेट कवर कर लिए। अगर हम एक एक साइड कवर क्लियर करके चलेंगे तो ये हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि हमें कुछ भी लोकेशन याद करने में ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। मान लीजिए हम हॉच पॉच ही कर दें, एक स्टेट उठाया बीच का, एक ईस्ट का उठाया, एक वेस्ट का उठाया, तो सारा मैशअप हो जाएगा, जैसे आजकल के जो सॉन्ग आते हैं ना मैशअप वाले, उस टाइप से। लेकिन हमें क्या एक तरफ से लेकर चलना है तो हमें इजीली सारी लोकेशंस भी याद रहेंगी, कौन किससे टच कर रहा है, कौन किसके ऊपर है, कौन किसके नीचे है स्टेट, इस तरीके की चीज़ें हमारे माइंड में रहेंगी। ओके, तो हमने क्या किया, लेह से लेके केरल तक के स्टेट्स को जो है वो क्लियर कर लिया विद इट्स कैपिटल। ओके, हमने साथ में क्या हुआ, उसकी राजधानियों को भी देख लिया, ठीक है, केरल तक का। अब हम आते हैं तमिलनाडु पे। ये है तमिलनाडु और इसकी राजधानी क्या है, चेन्नई। ये है हमारा आंध्र प्रदेश, ठीक, इसकी राजधानी हमारी क्या है, अमरावती। ये है तेलंगाना, इसकी राजधानी क्या हो गई, हैदराबाद। पहले आंध्र प्रदेश तेलंगाना जो था वो एक ही राज्य था और इसकी राजधानी भी एक ही थी, परंतु अब अलग-अलग है। फिर हम आते हैं उड़ीसा। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर, ठीक है। ये है हमारा, सॉरी, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। फिर हम आते हैं यहाँ पश्चिम बंगाल, ये है पश्चिम बंगाल, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक पहुँचा है ये, ठीक है। पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है, कोलकाता। ये तो आप सीरियल्स वगैरह में काफ़ी दिखाते हैं ना, बंगाली फैमिलीज, तो आपको ये कोलकाता ये चीज़ें ज़्यादा याद रहेंगी अगर आप लोग में से कोई सीरियल देखता होगा, ठीक है। उसके बाद हम पहुँचते हैं कहाँ, बिहार। बिहार की राजधानी क्या है, पटना। उसके बाद हम आते हैं झारखंड पे, ठीक है। झारखंड की राजधानी क्या है, रांची। मैंने झारखंड और बिहार को इसलिए एक साथ बोला, ये याद करने में आसानी रहेगी क्योंकि बिहार, झारखंड जो है वो कभी बिहार का जो है भाग था, ठीक है। सन 2000 में इनको बाइफरगेट करके अलग किया गया है। बाइफरगेट मतलब जो है वो दो भागों में तोड़ना, यानी कि बिहार के दो टुकड़े हुए थे या दो भागों मतलब दो स्टेट में इसको बांट दिया गया था, ठीक है। बिहार की राजधानी पटना और बिहार से टूटा हुआ हिस्सा कौन, झारखंड। झारखंड की राजधानी रांची। फिर उत्तर प्रदेश की लखनऊ और उत्तराखंड देहरादून। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश भी सन 2000 में ही अलग हुआ है, ठीक। इसको जो है वो सन 2000 में अलग किया गया था उत्तराखंड को, और उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून, इसलिए इन दोनों को भी मैंने साथ में बोला है। तब सन 2000 में जो है वो तीन स्टेट को मतलब जो है वो दो हिस्सों में बांटा गया था, उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश को, ठीक है। ये हमारा मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, और मध्य प्रदेश से जो तब अलग हुआ था राज्य वो है छत्तीसगढ़, जिसकी राजधानी है रायपुर। इस चीज़ को आप चाहें नोट कर लीजिएगा कहीं कि सन 2000 में भारत में तीन प्रदेशों का बंटवारा हुआ था, ठीक है। उसमें आपका उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश, तीन राज्यों का। अगर आप याद करना चाहें, कभी-कभी सीक्वेंस भी पूछ लेता है कि कौन सा प्रदेश पहले बना है, कौन सा बाद में बना है, तो उसमें एक मैं आपको बताती हूँ, छा उ झा। सबसे पहले छत्तीसगढ़ अलग हुआ यानी कि मध्य प्रदेश से, फिर उत्तराखंड अलग हुआ उत्तर प्रदेश से, फिर झारखंड अलग हुआ बिहार से, ठीक है। इस तरीके की ये जो चीज़ है, इसको आप चाहे नोट कर लीजिए या अगर आप याद कर सकते हैं तो याद कर लीजिए, क्योंकि ये वनडे एग्ज़ाम में UP TET, super TET, C TET और एसएससी, एनटीपीसी, इन सब चीज़ों में ये क्वेश्चंस एक मतलब जनरल क्वेश्चंस हैं, वो इजीली पूछ सकते हैं, ओके। और ये है हमारी दिल्ली, यानी कि हमारे भारत देश की राजधानी दिल्ली। ये एक केंद्र शासित प्रदेश भी है। वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री जो हैं वो माननीय केजरीवाल जी हैं, अरविंद केजरीवाल। आइए अब हम चलते हैं नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। ये हमारे स्टेट जो हैं वो कवर हो गए हैं। अब हम चलते हैं नॉर्थ ईस्ट में। नॉर्थ ईस्ट मतलब हमारा उत्तर पूर्वी क्षेत्र जो है, ये जो उत्तर पूर्वी हमारे स्टेट हैं ये थोड़े अलग जो हैं, मतलब इतने मतलब उसमें इधर घुले मिले कम हैं, लेकिन यहाँ जो है बहुत ही अच्छा मतलब वो रहा है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पश्चिम बंगाल की। जब हम बात करते हैं तो ये चिकन नेक बोला जाता है इसको, ठीक है। चिकन नेक से आप समझ ही रहे होंगे, मतलब चूजे की गर्दन टाइप ये जो डिज़ाइन जो है वो मतलब कहा जाता है विद्वानों के द्वारा। इसके ऊपर ये है हमारा एक पहाड़ी राज्य सिक्किम, इसकी राजधानी है गंगटोक। ये तीन इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर कर रहा है, ओके। तो जब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी कि यहाँ पे मतलब कौन-कौन से स्टेट जो हैं वो इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करते हैं, ठीक, तो उसमें मैं आपको इसको भी डिटेल में बताऊंगी, ठीक है। तो ये हमारा सिक्किम और इसकी राजधानी क्या है, गंगटोक। सिक्किम जो है बहुत ही स्पेशल मतलब बोलना चाहिए, क्योंकि ये सबसे पहला जैविक राज्य है हमारे देश का, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिए या नोट कर लीजिए, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक। उसके बाद हम पहुंचते हैं असम। असम की राजधानी क्या है, दिसपुर। असम के नीचे ये लटका हुआ छोटा सा, इसको बोलते हैं मेघालय। इसकी राजधानी क्या है, शिलोंग। असम के ऊपर ये टंगा हुआ हैंग, ये है अरुणाचल प्रदेश। इसकी राजधानी है ईटानगर। हालांकि चाइना जो है वो काफ़ी अपना आधिपत्य दिखाने की कोशिश करता है अरुणाचल प्रदेश पे, लेकिन ऐसा है नहीं, ये हमारा देश का हिस्सा ही है और ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो चाइना अपना अधिकार इस पर दिखाए, ओके। तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, ईटानगर। उसके बाद हम आते हैं नागालैंड। नागालैंड की कोहिमा। मणिपुर, मैरी कॉम को तो आप लोग जानते ही होंगे, अगर कोई नहीं जानता है तो उसने फिल्म तो देखी ही होगी मैरी कॉम, वो यहीं की है मणिपुर की। इसकी राजधानी है इम्फॉल, ओके।
अगर आप लोगों में से कोई भी जानता है मैरी कॉम को तो आप बताइएगा प्लीज़ कमेंट करके कि वो किस खेल से संबंधित है। ओके, फिर मणिपुर के नीचे है हमारा मिज़ोरम, जिसकी राजधानी है आइजोल। उसके बाद है त्रिपुरा, जिसकी राजधानी है अगरतला। ठीक है, ये हमारे नॉर्थ ईस्ट स्टेट हैं, इनको सेवन सिस्टर स्टेट भी बोला जाता है। ठीक है, सेवन सिस्टर स्टेट भी इनको बोला जाता है, तो इस चीज़ को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चंस पूछ सकते हैं कि सेवन सिस्टर स्टेट जो है वो किन किन राज्यों को बोला जाता है, वो आपको चार ऑप्शन दे देंगे। ठीक है, उसमें तीन इसके रखेंगे, एक अलग सा रख देंगे। तो इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये जो हमारे हैं असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, अगरतला, सॉरी त्रिपुरा, इनको जो है वो सेवन सिस्टर स्टेट भी बोला जाता है। ठीक है, तो इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा, इसके लिए क्वेश्चन बन सकता है। फिर ये है हमारा अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह, इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। ओके, ये भी काफ़ी अच्छा है घूमने के पर्पज़ से, बहुत अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर बीच हैं, समुद्र का किनारा। ठीक, अंडमान निकोबार ये है, इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं, ये है हमारा यहाँ पे पुडुचेरी एक राज्य है। पुडुचेरी जो है वो तीन राज्यों में हमारा फैला हुआ है। पुडुचेरी की राजधानी पुडुचेरी ही है। ये है कराईकल, यमन और माहे। इसके जो हैं वो तीन आ, मतलब ती, पुडुचेरी एक ऐसा राज्य है जो तीन राज्यों में फैला हुआ है, ऐसा हम कह सकते हैं। ठीक है, पुडुचेरी के तीन भाग हैं। एक है यमन, यमन जो है वो आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। ठीक है, उसके बाद पुडुचेरी का दूसरा मतलब कराईकल है। ठीक, पुडुचेरी तो अपने आप में एक है ही, उसके एक भाग है कराईकल जो तमिलनाडु में है। ठीक है, और एक है उसका माहे जो कि केरल में है, और इसकी राजधानी तो पुडुचेरी ही है। तो पुडुचेरी एक ऐसा स्टेट है जो तीन राज्यों में जो है उसके वो पाए जाते हैं। फिर है ये हमारा लक्षद्वीप, इसकी राजधानी है कावरती। ठीक है, तो इस वीडियो में मैंने जो है आपके सारे इंडिया के मतलब सारे स्टेट और जो है वो यूनियन टेरिटरीज़ को कवर किया है और उनकी राजधानियों को भी। अगर आप चाहें तो इसको देख सकते हैं, चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, इसको चाहें तो आप नोट डाउन कर लीजिए। और इनमें जिसके आगे भी ut लिखा हुआ है वो हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं, यानी कि यूनियन टेरिटरीज।
ओके, तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, और मैं आगे भी कोशिश करती रहूँगी कि मैं आपको और अच्छी नॉलेज दे पाऊँ और कोशिश भी करूँगी, लेकिन जब तक आप मेरी वीडियो को देखेंगे नहीं, लाइक नहीं करेंगे, शेयर नहीं करेंगे, सब्सक्राइब नहीं करेंगे मेरे चैनल को, मुझे कैसे पता चलेगा कि आप मतलब ये पसंद भी आ रही है या नहीं आ रही है। ठीक है, आप लोग इसको, और अगर आप डिसलाइक करना चाहते हैं आप बिल्कुल डिसलाइक करिए, बस एक कमेंट छोड़ दीजिएगा कि आपने ये डिसलाइक क्यों की है, मतलब मुझे रीज़न भी पता चलना चाहिए कि हाँ मेरी मुझ मैं जो वीडियो बना रही हूँ, मैं जो नॉलेज देने की कोशिश कर रही हूँ, उसमें कमी कहाँ है। ओके, तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, और जो भी इसमें कमी है प्लीज़ बताइए, जिससे हम जो हैं मतलब उसमें सुधार कर पाएँ। बाकी mushahid सर जो हैं वो आपके लिए मैथ्स और रीजनिंग की क्लास स्टार्ट कर चुके हैं, क्योंकि मैथ्स और रीजनिंग भी लगभग सभी एग्ज़ाम में अब आ रही है। आपका सुपर टेट है, सी टेट है, इन सब चीज़ों में ये आ ही रहा है। उन्होंने बेसिक से स्टार्ट किया है, और मैं भी जो सब्जेक्ट लेके चल रही हूँ geography, बेसिक से ही चल रही हूँ। geography के बाद मैं history और पॉलिटी पढ़ाना स्टार्ट करूँगी। इसीलिए बस चाहती हूँ कि आप लोग इसको देखें और बताएं कि कैसा मतलब जो है वो आप लोगों को समझ में आ भी रहा है या नहीं आ रहा है, या मुझे और क्या सुधार करना चाहिए। ओके, तो प्लीज़ आप लोग बताइए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, क्योंकि एक बार फिर से कोविड जो है वो अपने उसमें है, तो प्लीज़ सेफ रहिए और दूसरों को भी रखिए। And thank you very much, thanks a lot.